Good morning friends, मैं बिनी चौधरी, पॉरेटर इंग्लिस क्लासेज में आप लोगों का स्वागत है। आए मैं एक special sentence ले करके आया हूँ, जो एक spoken में हम लोग अक्सर यूज़ करते हैं। जैसे मानना परेगा कि तुम बहुत चालाग हो, मानना परेगा वे लोग बहुत इमांदार हैं, मानना परेगा वे लोग बहुत मददगार हैं, मानना परेगा विराट कोहली बहुत अच्छा बल्लेबाज है, मानना परेगा तुम्हारा भाई एक छुपारुस्तम है, तो मान नापरेगा का अगरेजी सुखना परेगा थिक है तो मानना परेगा को Garloon जिमेगा आई हैब टुए डिमीट क्या बोलेंगे I have टूएड मिट और हिंदी में जैसे मानना परेगा के बाद को संटेंस लिख देते हैं उसी तरफ से अंग्रेजी में आपको I have to admit के बाद कोई sentence लिखना परेगा लेकिन फिलाल आपको मानना परेगा का अंग्रेजी याद रखना I have to admit होता है ठीक है जैसे देखिए यहाँ पर मानना परेगा तुम बहूत चालाक हो I have to admit you are very clever ठीक है आगे अगर हम sentence ले तो ले सकते हैं हम लोग अब जैसे देखिए मानना परेगा तुम बहूत चालाक हो तो I have to admit I have to admit मानना परेगा I have to admit मानना परेगा I have to admit मानना परेगा I have to admit I have to admit यहाँ तक तो हम लोग सब में लिख लिए ठीक है और इसके बाद जो अगला sentence है तुम बहूत चालाक हो इसको देखिए कैसे बनेगा तुम बहूत चालाक हो तो you are very clever ठीक है वे लोग काफी मददगार है they are very helpful रोहन बहुत बहादूर है रोहन is very brave तुम्हारा भाई एक छुपारुस्तम है यूर ब्रदर इज अ डार्क होर्स यूर ब्रदर इज डार्क होर्स ठीक है तो देखिए हम लोग क्या किये सबसे पहले मानना परे का मानना परेगा इसका अंग्रेजी होता I have to admit और I have to admit बोलने के बाद आप जो भी सेंटेंस हिंदी में बनाना चाहें उसका अंग्रेजी आप बना लेंगे तो आप यह सेंटेंस बना सकते हैं ठीक है तो मानना परेगा का अंग्रेजी I have to admit याद रखिएगा सब आदमी मानना परेगा का अंग्रेजी I have to admit और उसके बाद जो sentence बनाएंगे उसका अंग्रेजी हम लोग बना लेंगे समझ मा गया अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इससे सेयर करिए चैनल को फालो करिए या सबस्क्राइब करिए और इस तरह के वीडियो को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल स तो फिए ये वेरे मुच वेवन नष्टे जो आपको देखने के लिए।